ओम अतुलित बल्दामम भे मशेला बदेहम गरुजमन कसानुम ग्यानि नामम गर्णिम सकल गुणन लिधानम वानरानाम अधीशम रगुपती प्रिय भक्तम वात जातम नमाम हनमान जी माराज कल्यूग में समी भक्तों को तारने वाले यानि की उनको सब प्रकार के दुखों से छुटकारा दिलाने वाले और संकट मूचन माने गए हैं और अमरत्व के वर्दान के फलस रूप कल्यूग के अंत तक हनमान जी को अमरत्व का वर्दान है और भक्तों की रक्षा के लिए सदेव तत्पर रहते हैं इसलिए कल्यूग में हनमान जी को तारण हार भी माना गया है और हनमान जी का मंत्र जब जो करता है जो हनमान जी का पाट करता है चाए हनमान चालीसा का पाट करता हूँ चाए वो बजर्ग बाण का पाट करता हूँ तो अवश्य ही उसको हनमान जी के द्वारा किसी इनकिसी प्रकार से मदद जरूर मिलती है और उसकी सदेव रक्षा होती है और सब उसकी मनों कामनाएं पूर्ण होती है हन्मान जी को अमरत्वका वर्दान होने के कारण हन्मान जी तुरंती अपने वक्ति की सहायता कर देते हैं और हन्मान चालिसा का पाट तो वैसे काफी लोग करते हैं मगर सो बार हन्मान चालिसा का अगर को व्रुटी पाट करता है अगर कोई व्यक्ति हर मंगलवार को सौ हनमान चालिसा का पार्ट करता है तो वश्य उसे विश्यस प्रकार की सिद्धी प्राप्त होती है और उसके मौनो कामना पून हो जाती है और हनमान जी का पाट करने के लिए हमें मंगलवार का दिन का चैन करना पड़ता है और मंगलवार को ही हमें हनमान चलिसा का पाट करना चाहिए हनमान जी को सिंदूर अतिप्रिय है तो सिंदूर का लेपन हनमान जी महाराज के अवश्य करना चाहिए और सिंबूर को चमेली के देल में मिस्रित करके उसका लेपन अगर हनमान जी के मूर्ती के उपर किया जाता है तो बुरे से बुरे ग्रह के अगर हमारे को यूस प्रभाव होते हैं वो सब उससे तुरंती चत्काल समाप हो जाते हैं और हमारी बड़ी विपदा बड़े सहकर से तुरंती रक्षा हो जाती है इसलिए हनमान जी हमारी इस प्रकार से काफी साहता कर सकते हैं और जो वेक्ति नेमित रूप से सो हनमान चालिसा का पाट करता है तो उसे एक प्रकार से सिर्थी हासिल हो जाती है और जो जो मनवानचित कारी होते हैं वो सब कारी उसके संपून होने लग जाते हैं उसके मनोकामना पून हो जाती है और उसे सब दुखों से छुटकारा मिल जाता है इसलिए हमें अवश्य ही हनमानजी महराज की हनमानचलेसा का पाठ नित्य करना चाहिए और इसमें वस्त्रों का और आसन का रंग जो है वह लाल होना चाहिए लाल उन का आसन अगर मिल पड़े तो वह अतियुटम माना गया है और दक्षिन मुकी हनमानजी की जो मूर्ती होती है वह बड़ी ही प्रभाव साली होती है और ऐसी मूर्ती के सामने अगर जब किया जाए तो काफी जल्दी हमें उसका प्रभाव राखत हो सकता है और इसके इलाबा सोहनमानचलीसा का नीमित रूप से पाठ करने वाला वेक्ती या मंगलवार मंगलवार को ही अगर जो विक्ति सौर मान चलिस अगापाट करता है तो अवश्य ही उसको सिद्धी हासिल हो जाती है उसके बड़े-बड़े ऐसे कारे निकल जाते हैं जो की संभव होना भी नामुम्किन होता है ऐसे कारे भी उस विक्ति के संपन हो जाते हैं उसकी मनो कामना भी पूर्ण होती है और मनो इपसित कार यानि की जो मन में काफी समय से बड़ सो से चलती आरी मनो कामना भी जो हमेशा टलती आरी थी रुपती आरी थी वो भी पूर्ण हो जाती है और उसके सबी जितने भी दुश्मन होते हैं उस व्यक्ति का अहित नहीं कर सकते हैं और अगर उस व्यक्ति का कोई अहित करने का सोथता है तो उसका ही अहित हो जाता है यानि कि उसी का ही पूरा हो जाएगा अगर आपने हनमान चलिशा का सो काट करके उसको सिद्ध किया है और हर मंगल बार को हनमान चलिशा का सो काट करने वाला वेक्ति उस सिद्ध को वासिल करता है और अवश्य ही स्वपनावस्ता या जागरतवस्ता में किसीन की सुरूप में हन्मान जी उसको दर्सन देते ही है इसमें संदे नहीं है धन्यवाद